नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। आज का विषय है म्यांमार। अभी फिफ्टीन ऑफ नवंबर को एक समाचार आया कि बहुत सारे जो ग्रुप हैं, मतलब कि म्यांमार के लोग, वो मिजोरम की तरफ भागे हैं, करीब फाइव थाउजेंड लोग, क्योंकि वहाँ की मिलिट्री ने एयर एक्सरसाइज करके काफ़ी जो है लोगों को, अपने ही लोगों को मारने का काम किया है। उसके बाद में प्रेसिडेंट मिंट स्वे, स्पेलिंग में बता दे रहा हूँ, आप लोग अपने आप प्रोनाउंसिएशन करिएगा, ये वहाँ के मिलिट्री सरकार के द्वारा बैठाए गए प्रेसिडेंट हैं। आपको याद होना चाहिए कि ढाई साल पहले म्यांमार में एक सत्ता संघर्ष हुआ, नहीं सत्ता का कूप हुआ, उसमें आंग सान सू की, जो कि नोबेल लॉरिएट भी हैं, नोबेल पुरस्कार भी जिनको मिला हुआ है, उनकी चुनी हुई सरकार को भंग करके मिलिट्री सरकार आ गई और उन्होंने अपना प्रेसिडेंट बनाया Myint Swe, M Y I N T Myint S W E Swe, Myint Swe को बनाया। और उन्होंने ही अब उसके बाद में फिफ्टींथ ऑफ नवंबर के बाद में एक बयान दिया और वो उन्होंने चिंता जाहिर की कि कहीं ऐसा न हो कि हमारा देश दो या दो से ज़्यादा भागों में विभक्त हो जाए, विभाजित हो जाए, और ये जो वर्ल्ड सिनेरियो में क्या होगा, अब जो म्यांमार है वो विभाजित म्यांमार के रूप में न दिखाई पड़ने लगे। इसका कारण क्या है? तो इसका कारण यह है कि वहाँ पर कुछ इथनिक ग्रुप्स हैं, उनकी आर्मी है, जैसे the Arakan army, the Myanmar National Democratic Alliance army और तांग नेशनल लिबरेशन आर्मी। इसके अलावा एक और ग्रुप है वहाँ पर आ, जिसका नाम है, क्या नाम है, हाँ, का, आ, ये है आपका, चलो अभी आता है दिमाग में तो मैं आपको बताऊंगा कि और भी वहाँ पर जो है, हाँ, चिन रेजिस्टेंस, चिन, चिन आर्मी वहाँ की है, तो वहाँ के लोगों ने भी विद्रोह किया। ये म्यांमार के रहने वाले अलग-अलग इथनिक ग्रुप्स हैं जिन्होंने वहाँ के मिलिट्री शासन से तंग आकर के वहाँ की मिलिट्री सरकार के विरोध में प्रदर्शन किया और बॉर्डर स्टेट्स पर अपने कब्जे कर लिए हैं।
बॉर्डर स्टेट्स पर कब्जे किया हुए हैं। तीन बेसिक मूल ऑपरेशन हुए हैं अभी तक। पहला ऑपरेशन ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ़ अक्टूबर को ऑपरेशन 1027 हुआ, जिसमें नॉर्दर्न शान स्टेट जो है, वहाँ से मिलिट्री के पोस्टों को ख़त्म करके, ठीक है, रखाइन स्टेट कहा जाता है उसको, south west of the country में है तो वहाँ से रेबल ऑपरेशन है, वहाँ से मिलिट्री के पोस्ट को समाप्त करके जो वहाँ के इथनिक ग्रुप्स हैं उन्होंने कब्जा कर लिया। मतलब ये जो आर्मी है, इन्हीं का, ये जो तीन आर्मी मैंने बताई, इन्हीं के ग्रुपों ने। सेकेंड कूप हुआ सेवेंथ ऑफ़ नवंबर को, ऑपरेशन वन वन ज़ीरो सेवन, जिसमें क्या किया गया कि इसमें ए, आपका कैरेनी रेजिडेंस फोर्स ने, किसने? Karenni K A double R E N I, Karenni resistance force ने south eastern Kayah K A Y A H Kayah state को के दो मिलिट्री पोस्ट को कैप्चर कर लिया और वहाँ से मिलिट्री को भगा दिया। इसी तरह से लास्ट मंडे को थर्टीन ऑफ़ नवंबर 2023 को अरकान आर्मी ने रखाइन स्टेट पर कब्जा कर लिया, मिलिट्री पोस्ट को ख़त्म कर दिया। थर्टीन ऑफ़ नवंबर को ही चिन रेजिडेंस रेजिस्टेंस हुआ और वहाँ की जो मिलिट्री है, जो कि जुंटा मिलिट्री कहा जाता है, जुंटा कहा जाता है या जनता कहा जाता है, J U N T A है इसका स्पेलिंग, तो जुंटा मिलिट्री जो है, मेन मिलिट्री को जुंटा मिलिट्री वहाँ कहा जाता है। उनके लोगों को पकड़ लिए और उनसे हथियार छीन लिए, ठीक है। तो ये जो मांडले का एरिया है म्यांमार का, उस पर भी रिबेल ने अपना कब्जा कर लिया है। तो यह जो है एक बहुत बड़ा कूप है जो कि म्यांमार की मिलिट्री ने किया है। यह भारत के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो करीब 447 मिलिट्री पोस्ट पर कब्जा किया है पूरे म्यांमार में इन जो रिबेल ग्रुप्स हैं, इथनिक ग्रुप्स हैं रिबेल, और अपना वहाँ पर उन्होंने नियंत्रण भी स्थापित कर लिया है, आप समझिए। तो ये भारत के लिए इसलिए समस्यात्मक है क्योंकि अगर यहाँ पर कोई चीज़ होता है तो भारत की तरफ लोग शिफ्ट होते हैं और ये जब भारत आते हैं तो यहीं पर रहने लगते हैं, फिर भारत के लिए समस्या पैदा करते हैं। तो इसलिए म्यांमार के लिए, म्यांमार की स्थिति जो है भारत के लिए चिंताजनक है। फिर ये चाइना के सपोर्टर्स भी हैं यहाँ कुछ, अगर उनका कब्जा आता है तो भी भारत के लिए समस्या होगी। फिर मिजोरम स्टेट में भारत के लिए समस्या होगी। अलग अलग बातें हैं।
लेकिन क्या ऐसा लग रहा है जब से मिन श्वे का बयान आया है कि क्या म्यांमार डिवाइड हो जाएगा इंडोनेशिया की तरह? जैसे इंडोनेशिया डिवाइड हो गया है, वैसे ही क्या म्यांमार भी डिवाइड होगा? ये तो निकट भविष्य में बताया जाएगा, लेकिन फिलहाल अभी वहाँ एथनिक माइनॉरिटी ग्रुप्स ने अपना कब्जा जगह जगह कर रखा है। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। धन्यवाद।